नमस्कार, आप देख रहे हैं बिफोर प्रिंट डॉट इन और मैं हूँ रंजीत झा। लोकसभा चुनाव में विधायकों के सांसद बनने के कारण अब पाँच विधानसभा क्षेत्रों में उपचुनाव होने जा रहा है। तारीख अभी तय नहीं है, फिर भी उपचुनाव को लेकर राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन यानी NDA और महागठबंधन, जिसे ग्रैंड अलायंस भी कह सकते हैं, इनके घटक दलों के बीच तकरार की आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता है। ऐसा क्यों है, चलिए हम आपको बताते हैं। क्योंकि चार सीटों पर लड़ने की तैयारी में राजद है। सबसे बड़ी बात है कि महागठबंधन में राष्ट्रीय जनता दल राजद पाँच में से चार सीटों पर लड़ने की तैयारी कर रहा है। ये चार उसकी परंपरागत सीटें मानी जाती रही हैं, जो पिछले विधानसभा चुनाव में असेंबली इलेक्शन में साथ रहने के कारण जनता दल यूनाइटेड यानी जदयू के कोटे में चली गई थी। क्योंकि 2015 के विधानसभा चुनाव में आरजेडी, जदयू व कांग्रेस साथ लड़े थे। अब आरजेडी और कांग्रेस तो साथ हैं, लेकिन जदयू महागठबंधन का अब हिस्सा तो नहीं है। लिहाजा दरौंदा, सिमरी बख्तियारपुर, नाथनगर और बेलहर पर आरजेडी का दावा बनता है। तो इस वजह से आरजेडी पाँच में से चार सीटों पर लड़ने की तैयारी कर रही है। बात अगर कांग्रेस की करें तो कांग्रेस खेमे में भी बेलहर या नाथनगर में से किसी एक सीट पर लड़ने की तैयारी चल रही है। किशनगंज पहले से कांग्रेस के हिस्से में है, वहां 2010 में भी उसकी ही जीत हुई थी। ये तो बात महागठबंधन की। अगर बात हम NDA की करें तो यहाँ भी पेंच कम नहीं है, यहाँ भी आशंकाएं हैं कि पेंच फंस सकता है, क्योंकि पिछले चुनाव में इन पाँच में से तीन सीटों पर भारतीय जनता पार्टी यानी बीजेपी और दो पर लोक जनशक्ति पार्टी के उम्मीदवार दूसरे नंबर पर रहे थे। किशनगंज में जेडीयू का उम्मीदवार नहीं था, इसलिए इस बार भी बीजेपी की दावेदारी कायम रहेगी। मगर बाकी चार सीटों में से एक एक पर बीजेपी व लोजपा के उम्मीदवार सांकेतिक तौर पर दावा कर सकते हैं। और हम आपको बता दें कि जो ये फार्मूला NDA ने अपनाया था वह काफ़ी लाभकारी रहा था, क्योंकि इस तरह से सीट हासिल करने का फार्मूला लोकसभा चुनाव में NDA के पक्ष में लाभकारी साबित हुआ था। तो लोजपा ने अपनी जीती हुई मुंगेर की सीट जदयू को दे दी थी। बीजेपी ने तो पांच जीती हुई सीटें जदयू और एलजेपी के लिए छोड़ दी थी। हालांकि जदयू के पक्ष में यह तर्क जा सकता है कि वह सरकार में है और उसे विधायकों की जरूरत है, लेकिन महागठबंधन के दलों में तकरार का रास्ता तैयार हो रहा है। बात जीतन राम मांझी की पार्टी हिंदुस्तानी आवाम मोर्चा की और विकासशील पार्टी वीआईपी, इसकी बात करते हैं, क्योंकि इनका दबाव भले ना हो लेकिन कांग्रेस उपचुनाव में एक से अधिक सीटों पर लड़ने की तैयारी कर रही है। ये तो हम और वीआईपी की बात है, लेकिन जहाँ तक बात अगर कांग्रेस की करें तो कांग्रेस जो है इसके लिए दिशा निर्देश दिल्ली से भी जरूर लेगी। प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष डॉक्टर मदन मोहन झा ने कहा है कि इस मामले में हम दिल्ली से दिशा निर्देश लेंगे। अगर 2015 का महागठबंधन कायम रहता तो कांग्रेस का दावा कमजोर हो सकता था, लेकिन महागठबंधन से जदयू के बाहर जाने के कारण कांग्रेस का मजबूत दावा बनता है। वैसे भी इनमें से कुछ सीटों पर कांग्रेस अतीत में यानी पूर्व में चुनाव जीतती रही है। अब चलिए बात करते हैं कि 2015 में जो असेंबली इलेक्शन बिहार में हुए थे उसमें इन चारों सीटों पर, पांचों सीटों पर किसको कितना वोट मिला था। दरौंदा, वहाँ पे कविता सिंह थी जदयू से, जिसे छियासठ हजार दो सौ पचपन वोट मिले थे, और जितेंद्र स्वामी तिरपन हजार वोट बीजेपी दूसरे नंबर पे यहाँ पे रहे थे। सिमरी बख्तियारपुर, सिमरी बख्तियारपुर की बात करते हैं, यहाँ से दिनेश चंद्र यादव जो कि अब सांसद बन चुके हैं, तो ये जदयू से हैं, इन्हें अठहत्तर हजार पाँच सौ चौदह वोट मिले थे। और लोजपा के जो उम्मीदवार उस वक्त थे यूसुफ सलाउद्दीन, उन्हें चालीस हजार सात सौ आठ वोट मिला था। इसके बाद नाथनगर की बात, अजय मंडल जदयू से, जिन्हें छियासठ हजार चार सौ पचासी वोट मिले थे, तो वहीं लोजपा के उम्मीदवार अमर कुशवाहा को अंठावन हजार छः सौ साठ वोट मिला था। बात किशनगंज की भी, किशनगंज से डॉक्टर जावेद कांग्रेस छियासठ हजार पाँच सौ बावन वोट मिले थे, वहीं स्वीटी सिंह बीजेपी को संतावन हजार नौ सौ तेरह वोट प्राप्त हुई थी। अब बेलहर की बात करते हैं, बेलहर में गिरधारी यादव जदयू से तिहत्तर हजार तीन सौ अड़तालीस वोट बेलहर में गिरधारी यादव को मिला था, तो वहीं दूसरे नंबर पर मनोज यादव बीजेपी के हैं, जो इन्हें चौवन हजार एक सौ सत्तावन वोट मिले थे। तो कुल मिलाकर हर जगह देखें तो लोजपा, बीजेपी इस तरह के उम्मीदवार हमेशा दूसरे नंबर पर रहे थे विधानसभा चुनाव में। लेकिन अब जो उपचुनाव होंगे इन पांच सीटों पर, तो इसमें NDA में क्या समीकरण बनेगा और महागठबंधन में क्या समीकरण बनेगा, दावेदारी अभी से तय हो गई है, तारीखें भले ही तय नहीं है, लेकिन जैसे इसका फैसला होगा तो माना जा रहा है कि महागठबंधन में फैसले से पहले, चाहे NDA हो या महागठबंधन हो, इसमें शेयरिंग से पहले, सीट शेयरिंग से पहले बहुत बड़े तकरार की आशंका हो सकती है और इसमें कोई इनकार नहीं किया जा सकता है। फिलहाल इससे जुड़े जो भी अपडेट्स होंगे हम आपको जरूर बताएंगे। तब तक आप देखते रहिए बिफोर प्रिंट डॉट इन। नमस्कार।
आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।